नमस्कार प्रिय बंधुओं, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे geography ba 3rd semester के छात्र छात्राओं के लिए geography के नवीनतम model Paper के बारे में, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय टाइप के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो कि पिछले दो वर्षों में विभिन्न विश्वविद्यालयों के क्वेश्चन पेपर में पूछे गए प्रश्न हैं और लगातार आने वाले प्रश्न हैं। और ये प्रश्न आपकी परीक्षा में यानी 2025 की परीक्षा में आपकी बार आने वाले हैं। तो आप सभी लोग एक प्रकार से अभी सोच रहे हैं कि हमारे पेपर कैसे आएंगे या किस तरीके का पेपर होगा, ऐसे तमाम प्रकार के डाउट आपके दिमाग में चल रहे हैं। तो वो सारे डाउट आज के वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा, ठीक है। बहुत ही बारीकी के साथ और बहुत ही एक प्रकार से इफेक्टिव तरीके से आपको बताने का प्रयास रहेगा हमारा आज के वीडियो के माध्यम से। यानी कुल मिलाकर के अगर आप कहें तो यह वीडियो जो होगा, अगर आप देखेंगे अंत तक, तो ये एक प्रकार से आपको इतना कॉन्फिडेंस देगा जिसका कोई जवाब नहीं। आप एक ही वीडियो के माध्यम से अपने संपूर्ण सिलेबस को एक प्रकार से सिलेबस से बनने वाले जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलें जानने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार कौन-कौन से वो प्रश्न हैं जो कि आपकी परीक्षा में यानी geography में पूछे जाते हैं। वैसे geography की अगर बात की है तो हिंदी में geography को भूगोल कहते हैं और भूगोल का एक प्रकार से सिलेबस 3rd semester का मैंने डिस्कस कर दिया है। सिलेबस के अलावा मैंने, अ, चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 2 डिस्कस किया हुआ है। चैप्टर 3 और 4 अभी या 5 ये सब आने बाकी हैं। यानी अब एक प्रकार से 3-4 क्लास लगभग geography की हो चुकी है, ये चौथी पाँचवीं क्लास है। इसके अलावा और भी क्लासेस आपकी लगातार मैं देता रहूँगा चैप्टर वाइज और model Paper को भी लेकर के भी, ठीक है। objective model Paper इसके बाद आएगा, तो ये लिखित model Paper है जिसमें अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हम देखेंगे। ba 3rd year 3rd semester में जब आप होते हैं, सेकंड ईयर 3rd semester में, तो geography में आपको पढ़ना होता है इन्वायरमेंटल स्टडीज़, climatechange और, अ, disastermanagement, ठीक है। किसके बारे में? यानी कि आपको पर्यावरण के बारे में पढ़ना होता है, ठीक है। पर्यावरण के अलावा आपको आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन के बारे में जानना होता है। आपके पेपर का क्या नाम है? आपके पेपर का यही नाम है। क्या नाम है भाई? आपके पेपर का नाम है, अ, क्या? आपके पेपर का नाम है, अ, एक मिनट, पर्यावरण मतलब कि पर्यावरण, आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन, ठीक है। तो पर्यावरण, आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन में आपके पेपर का नाम है, यानी कि environment, disastermanagement and climatechange, ठीक है। climatechange को जलवायु परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। environment को पर्यावरण कहते हैं और इसके अलावा disastermanagement को आपदा प्रबंधन कहते हैं। आपदा जो आती है जैसे बाढ़, भूकंप, ये सब आ गया, सुनामी, चक्रवात, तो इन सभी को रोकने का प्रयास या इन सभी को एक पर रोकने का प्रयास नहीं, इन सभी से जो जान माल का खतरा होता है, इस जान माल के खतरे को बचाने का प्रयास, आपदा में कम नुकसान हो, कम लोगों की मौत हो, इसका प्रयास है आपदा प्रबंधन, आपदा को मैनेज करना, ठीक है। अब आइए हम जानने का प्रयास करते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। अब की बार देखिए ऐसे ही क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आएंगे। पहला क्वेश्चंस देखने का प्रयास करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चंस है। चैप्टर संख्या 2 में मैंने इन चीज़ों को बताया भी था आपको। देखिए पहला क्वेश्चन, पारिस्थितिकी तंत्र से क्या अभिप्राय है? ये प्रश्न लगातार परीक्षा में पूछा गया, हंड्रेड वन परसेंट ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आपकी बार भी आएगा। प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र से आप क्या समझते हैं? पारिस्थितिकी तंत्र को अंग्रेजी में इकोसिस्टम कहते हैं। इन्हीं इकोसिस्टम का अध्ययन इकोलॉजी जो एक विषय वस्तु होती है उसके अंतर्गत किया जाता है। इकोलॉजी को पारिस्थितिकी कहते हैं। पारिस्थितिकी एक विज्ञान है जिसके अंतर्गत इकोसिस्टम का यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र का अध्ययन किया जाता है। पारिस्थितिकी तंत्र में एक प्रकार से एक समान या अलग-अलग टाइप के जीव जो होते हैं एक दूसरे को प्रभावित करते हुए जीवित रहते हैं एक पर्टिकुलर एरिया में। वही एक प्रकार से जो एरिया होती है वहाँ पर अगर कई प्रजाति के जीव जंतु इकट्ठे हैं तो उसको जैव विविधता वाला क्षेत्र कह देते हैं। और वही एक प्रकार से एक दूसरे से तमाम प्रकार के जीव आपस में तालमेल बैठा करके एक दूसरे से क्रिया अभिक्रिया करके प्रभावित होते हैं और प्रभावित करते भी हैं, वातावरण को भी प्रभावित करते हैं, परस्पर एक दूसरे को एक जो जीव होते दूसरे को प्रभावित करते हैं, यानी कि पर्यावरण को जीव भी प्रभावित करते हैं और जीव आपस में भी एक प्रकार से एक दूसरे से प्रभावित होते रहते हैं। तो ये एक प्रकार से जो सिस्टम पूरा का पूरा बनाते हैं जीवों का, वही सिस्टम एक प्रकार से इकोसिस्टम होता है। इसी इकोसिस्टम का अध्ययन पारिस्थितिकी विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। इसके अलावा परिआवरण जो होता है, परि माने होता है परितः, आवरण माने होता है घेरे हुए, यानी जो हमको चारों तरफ से घेरे हुए है, हमको प्रभावित करता है और हमसे प्रभावित भी होता है, वह पूरा का पूरा एरिया पर्यावरण या वातावरण कहलाता है। आपके समझ में पर्यावरण, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र तीनों में डिफरेंस आपको पता चल गया होगा। प-, पर्यावरण जो होता है जो हमको चारों चौतरफा घेरे हुए है और हमको प्रभावित करता है, ठीक है, जैसे धूप हमको प्रभावित करता है, वायु हमको प्रभावित करती है, ठीक है, ऐसे और भी तमाम प्रकार की चीज़ें होती हैं। तो एक होता है भौतिक अजैविक घटक पर्यावरण का, एक होता है जैविक घटक। अजैविक घटक जिसमें जीव नहीं होते हैं, जैसे धू-, धूप, प्रकाश, नदी मतलब जल, मृदा, ये सब, ठीक है। और जैविक घटकों में जैसे जो जीव जंतु हैं वो सब, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से एक प्रकार से जैविक और अजैविक घटक ये मिल करके पर्यावरण का निर्माण करते हैं और पर्यावरण एक प्रकार से मनुष्य को प्रभावित करता है और मनुष्य से पर्यावरण प्रभावित भी होता है, तो पर्यावरण वो होता है। पारिस्थितिकी क्या होती है? पारिस्थितिकी एक प्रकार से क्या होता है, तमाम प्रकार के एक प्रकार से जीवों का, तमाम प्रकार के एक, एक मतलब सजीवों का संगठन या एक प्रकार से जैविक और अजैविक घटकों का संगठन, जो कि एक प्रकार से जीव आपस में परस्पर प्रतिक्रिया करते हैं और वो सब पूरा सिस्टम बनाते हैं, तो वो सिस्टम इकोसिस्टम कहलाता है। उसी इकोसिस्टम का जो अंतरक्रिया करते हैं जीव एक दूसरे के बीच में, जो अंतरक्रिया होती है जीवों और वातावरण या पर्यावरण के बीच में, उसी संबंधों का अध्ययन करता है कौन? इकोसिस्टम, सॉरी इकोलॉजी। और इकोलॉजी जिस सिस्टम का अध्ययन करता है वही इकोसिस्टम कहलाता है। ये तीनों, तीनों चारों में अंतर हो गया। अब इसको समझने का प्रयास करते हैं बहुत ही बारीकी के साथ। एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव वीडियो और model paper मैं लगातार देता रहता हूं और चैप्टर वाइज वीडियोज़ भी लगातार होती रहती है। चले।
पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है ये जैवमंडल का एक छोटा सा नमूना होता है। जैवमंडल मतलब पूरा का पूरा एरिया। जैवमंडल में आपका एक प्रकार से स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल ये सब आ जाता है जैवमंडल के अंतर्गत। जहाँ भी जीव रहते हैं वो जैवमंडल होता है। तो जैवमंडल का एक छोटा सा हिस्सा होता है जीवों का, जो विभिन्न एक प्रकार से प्रकार के जीव या कई प्रजातियों के जीव इकट्ठा रहते हैं और आपस में एक दूसरे को इंटर एक मतलब कि वो करते हैं, इंटर रिलेशनशिप होता है, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, ठीक है। अर्थात कई पारिस्थितिकी तंत्रों को अगर मिला लें तो एक जैवमंडल का निर्माण होता है। तो जैवमंडल जैसे कि आप झील या समुद्र और एक प्रकार से तालाब, इन सभी के एरिया को मिला लें तो जलमंडल बनेगा। जलमंडल जो होगा एक प्रकार से वो एक जैवमंडल का ही भाग है, ठीक है। और एक प्रकार से झील एक पारिस्थितिकी तंत्र होता है जहाँ पर तमाम प्रकार की मछलियाँ पाई जाती हैं, छोटी बड़ी मछलियाँ और तमाम प्रकार के जलीय जीव आपस में तालमेल बैठा करके रहते हैं। और ये एक प्रकार से झील एक क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र होता है। और उसी झील में एक प्रकार से जो जीवों के बीच संबंध पाया जाता है उसी का अध्ययन पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। वास्तव में पारिस्थितिकी तंत्र किसी एक छोटे या बड़े स्थान के, छोटा स्थान हो चाहे बड़ा स्थान हो, डजेंट मैटर, कोई मैटर नहीं करता। छोटे स्थान या बड़े स्थान के सभी जीव, सभी जीव जंतुओं व उसके भौतिक पर्यावरण के, भौतिक पर्यावरण मतलब क्या होता है, भौतिक पर्यावरण मतलब होता है जैसे कि जो चीज़ें जैसे वस्तुएं तमाम प्रकार की, या जो जैसे जल है, जल में रह रहे हैं या मृदा में, ये वो सब, तो उसके भौतिक पर्यावरण के सम्मिश्रण का योग को कहते हैं। यानी कि जहाँ पर वो रहते हैं, जैसे जल में रहते हैं तो वो भौतिक पर्यावरण वहाँ पर जल हो गया, अगर वो स्थल में रहते हैं तो भौतिक पर्यावरण वहाँ पर स्थल हो गया, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। वायु में रह रहे तो उसका पर्यावरण क्या हो गया, वायु हो गया। तो सभी जीव जंतु, कोई छोटा स्थान हो या बड़ा स्थान हो, सभी जीव जंतुओं व उसके भौतिक पर्यावरण के सम्मिश्रण की का योग जो होता है उसी को पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। जबकि जैवमंडल जो होता है वो संपूर्ण पृथ्वी के सभी जीवधारियों व उसके भौतिक पर्यावरण के सकल योग से को दर्शाता है। मतलब जो एक प्रकार से आपका जैवमंडल होता है ये संपूर्ण एक प्रकार से जहाँ जहाँ पर जीव रहते हैं, चाहे वायुमंडल की बात हो, चाहे जैव मतलब स्थलमंडल की बात हो, चाहे एक प्रकार से जलमंडल की बात हो, ये सब एक प्रकार से उसमें आ जाएंगे। लेकिन अभी एक चीज़ आप समझने का प्रयास करें, उदाहरण के रूप में अगर मैं समझाऊँ तो आपको और क्लियर हो जाएगा। देखें, मान लेते हैं कोई झील है। अब इस झील क्या है, झील क्या है, एक पारिस्थितिकी तंत्र है। झील क्या है, एक इकोसिस्टम है। झील क्या है महोदय, इकोसिस्टम है। झील क्या है, इकोसिस्टम है, ठीक है, जिसमें जल की विभिन्न गहराइयों में विभिन्न प्रकार के जीव, जल की विभिन्न प्रकार की प्रकृति, यानी कि जल की भी अपनी क्वालिटी होती है, कहीं पर जल ठंडा, कहीं पर जल गर्म, कहीं पर जल की लवणता ज़्यादा, कहीं पर कम, ठीक है, कहीं पर जल का बहाव ज़्यादा, कहीं पर कम, यानी जल की भी अपनी प्रकृति होती है। और जीव तमाम प्रकार के ऊंचाइयों पर कुछ दूसरे जीव थोड़ा गहराई में जाएंगे तो और प्रकार के जीव, और इस तरीके से जल में भी कई प्रकार के जीवों का निवास होता है। तो जो विभिन्न प्रकार के जीव जो झील में रहते हैं, और जल की क्या प्रकृति है, या प्रकृति मतलब ही भौतिक पर्यावरण उसका, ठीक है। उसी के साथ तालमेल रखते हुए क्रियाशील रहते हैं जो जीव, वही पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। लेकिन एक प्रकार से जहाँ कहीं पर भी पृथ्वी पर जीव जंतु निवास करते हैं, पूरा का पूरा एरिया अगर देखें तो वो जैवमंडल होता है। तो जैवमंडल का एक छोटा सा भाग या एक इकाई होता है कौन? पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। क्लियर हो गई चीज़ें। तो पारिस्थितिकी तंत्र आज के बाद में आप नहीं भूलेंगे। अब ऐसे नहीं, मैं थोड़ा सा तथ्यात्मक जानकारी के अकॉर्डिंग आपको थोड़ा विद्वानों की परिभाषाओं पर ले चलता हूँ। देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, ये भी प्रश्न परीक्षा में कई बार आया हुआ है कि पारिस्थितिकी तंत्र को परिभाषित कीजिए, ठीक है। अच्छा, इसी प्रश्न को अगर दीर्घ उत्तरीय में बनाना चाहें तो पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा देते हुए पारिस्थितिकी, मतलब पारिस्थितिकी तंत्र की उदाहरण के साथ समझाइए, तो वो ऊपर वाला लेक्चर और ये वाला दोनों लिख सकते हैं, ठीक है। और इसमें बता दें, अगर ये भी पूछा जाए तो पारिस्थितिक तंत्र के जो है घटकों के नाम बताएं तो ये भी आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आपका एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी यहाँ पर तैयार हो जा रहा है, लघु उत्तरीय भी तैयार हो जा रहा है। प्रश्न देखें, पारिस्थितिकी तंत्र को परिभाषित कीजिए। देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है उसकी निम्नलिखित परिभाषा विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से दी है। एजी टांसले नाम के विद्वान हैं जिन्होंने एक प्रकार से बहुत ही विद्वता हासिल करी अपने इस क्षेत्र में, ठीक है। मतलब इकोसिस्टम को लेकर के इन्होंने बड़ी बातें करी। इन्होंने इकोसिस्टम की यानी पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा को देते हुए कहा कि पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तत्वों का एक विशिष्ट प्रकार होता है। किसका? भौतिक तत्वों का, फिजिकल एलिमेंट्स का एक विशिष्ट प्रकार होता है पारिस्थितिकी तंत्र, और उसकी रचना जैविक तथा अजैविक, जैविक घटक जो जीवित होते हैं जिसमें जीव रहते हैं, अजैविक घटक जिसमें जीव नहीं रहते हैं। तो जैविक और अजैविक घटकों से मिल करके क्या बनता है? पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करता है। ये जैविक और अजैविक घटक एक दूसरे को प्रभावित करते रहते हैं। यह अपेक्षाकृत स्थिर होता है, समस्थिति में होता है और यह खुला तंत्र होता है, विभिन्न आकार और किस्मों का होता है ये पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। कई प्रकार आकार का हो सकता है पारिस्थितिकी तंत्र। अगले विद्वान आते हैं, दूसरे विद्वान हैं आर एल लिंडमैन। इन्होंने कहा कि भाई एजी टांसले आपने बड़ी ज़बरदस्त परिभाषा दी, लेकिन कुछ मेरी भी सुनो। एजी टांसले ने कहा कि हाँ भाई बताओ। तो एजी टांसले की परिभाषा को पढ़ने के बाद आर एल लिंडन लिंड महोदय कहने लगे कि पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है, इस शब्द का प्रयोग किसी भी परि-, परिमाण के परिमाण में किसी स्थान, किसी समय, इकाई के अंतर्गत भौतिक, रासायनिक, जैविक प्रक्रमों से निर्मित तंत्र के लिए किया जाता है। इस तरीके से एक प्रकार से ये होता है पारिस्थितिकी तंत्र। ज़्यादा एक प्रकार से आपको यहाँ पर कोई इसमें ईशो नहीं हुआ होगा, बहुत ही बारीकी के साथ इसको आपको समझ में आया हुआ होगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आ चुका है।
पारिस्थितिकी तंत्र के अजीवीय घटकों का उल्लेख कीजिए। अजीब, अजैवीय मतलब कि अजैविक घटक, अजैविक घटक को ही भौतिक घटक भी कहते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आजीवीय घटकों के अंतर्गत पारिस्थितिकी तंत्र का निर्जीव वातावरण जो होता है, जो जिसमें जीव नहीं होता है वो आता है, और जैविक घटकों में जिसमें जीव होता है वो आता है, जो विभिन्न प्रकार के जीवीय घटकों का नियंत्रण करते हैं, जो अजीविकीय घटक होते हैं वो अजीवीय या अजीविक अंश या अजीवीय घटकों को अधोलिखित तीन भागों में हम बांट सकते हैं। यानी अजैविक घटक तीन प्रकार के होते हैं। कैसे कैसे? पहले होते हैं जलवायु से संबंधित अजैविक घटक, दूसरे होते हैं अकार्बनिक पदार्थ और तीसरे होते हैं कार्बनिक पदार्थ, ठीक है। अब जलवायु जो घटक होते हैं उनके बारे में अगर बताएं, यानी क्लाइमेट से रिलेटेड जो एक प्रकार से घटक होते हैं आजीविकीय, उनमें खास करके इसके अंतर्गत वो सभी तत्व आते हैं जलवायु घटकों के अंतर्गत जो जलवायु की संरचना करते हैं, यानी जो एक प्रकार से जिन संघटकों से मिलकर के या जिन घटकों से मिलकर के जलवायु का निर्माण होता है, क्लाइमेट का निर्माण होता है, वो इसमें शामिल होते हैं। क्लाइमेट किससे बनती है? जैसे कि तापमान हो गया, वायु हो गई, आर्द्रता, आर्द्रता मतलब समझ रहे हैं ना, नमी वायु की कितनी है, ठीक है, जल, इन सभी से मिलकर के, यानी जल, वायु, तापमान, आर्द्रता, इन सभी के मिलने से क्या होता है, जलवायु बनती है। यानी इन्हीं सभी में परिवर्तन से जलवायु परिवर्तन कहा जाता है। जलवायु परिवर्तन जो होता है क्या होता है, जब तापमान में घटोतरी या बढ़ोतरी हो, वायु की क्वालिटी में घटोतरी और बढ़ोतरी हो, वायु तेज चले धीमी चले इसमें बढ़ोतरी हो, कि जब ठंडी वायु चलती थी उस समय गर्म वायु चलने लगे, ठीक है, आर्द्रता वायु में की नमी कम ज़्यादा हो जाए, जल एक प्रकार से दूसरे तरीके से क्वालिटी हो जाए, तो एक प्रकार से वो जलवायु परिवर्तन कहा जाता है, ठीक है। तो एक प्रकार से जो जलवायु घटक हैं उसमें तापमान, वायु, आर्द्रता और जल, ये सब शामिल होते हैं किसके, अजैविक घटकों में, खास करके पारिस्थितिकी तंत्र के। अगला है अकार्बनिक पदार्थ। इसके अंतर्गत जैसे अकार्बनिक पदार्थों में नाइट्रोजन, कैल्शियम, फास्फोरस, जल, वायु और ऐसी तमाम प्रकार की गैसें ये सब आती हैं। इन सब के वातावरण में अपने अपने चक्र होते हैं और अपने अपने इनके एक प्रकार से योगदान होते हैं। तीसरा होता है कार्बनिक पदार्थ या घटक, कार्बनिक घटक या कार्बनिक पदार्थ। इस वर्ग में वे पदार्थ आते हैं जो जीवीय अंश को अजीवीय अंश से रिलेटेड करते हैं। जैसे कि अजीवीय और जीवीय अंश से कैसे रिलेटेड होते हैं, देखें मनुष्य एक प्रकार से जो जैसे कि कुछ खाता है, ऐसे तमाम प्रकार की चीज़ों को खाता है, तो उससे क्या होता है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स, इन सभी से एक प्रकार से हमको ऊर्जा मिलती है, हम, हम चलायमान होते हैं, हमारी बॉडी डेवलप होती है। तो ये एक प्रकार से कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं ये जीवीय अंश को क्या करते हैं, जीवीय अंश को अजीवीय अंश से रिलेटेड करते हैं, संबंधित करते हैं। तो ये तीनों एक प्रकार से क्या होते हैं, अजैविक घटकों के ही एक प्रकार से प्रकार होते हैं। क्लियर? आगे देखने का प्रयास करें।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आते हैं। जैविक घटक क्या होता है? अजैविक घटक आपने समझ लिया, आप समझो जैविक घटक क्या होता है। तो जैविक घटक में क्या होता है, समस्त जीवधारियों को सम्मिलित किया जाता है। पारिस्थितिकी तंत्र में जंतु तथा पादप समुदाय, पादप समुदाय का मतलब क्या होता है? पादप समुदाय से तात्पर्य होता है भैया जैसे कि जो वनस्पतियां हैं, जो छोटे मोटे एक प्रकार से जो एक प्रकार से जो वनस्पतियां हैं, ठीक है, वो सब पादप समुदाय में आते हैं, जो किसी न किसी प्रकार से परस्पर संबंधित होते हैं। लिंडमैन ने इस संबंध में 1942 ईस्वी में अपनी संकल्पना प्रस्तुत करते हुए बताया कि विभिन्न प्रकार के जीवों के परस्पर संबंधों का आधार भोजन होता है, यानी कि जो जीव आपस में रिलेटेड होते हैं वो भोजन से रिलेटेड होते हैं, यानी कि एक दूसरे पर जो जीव निर्भर करते हैं या संबंधित होते हैं वो केवल भोजन के आधार के रूप में होते हैं, यानी कि भोजन के लिए ही संबंधित होते हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटक उसकी पोषक संरचना को दर्शाते हैं। पोषण संबंधों की दृष्टि से जैविक घटकों को तीन भागों में बांटा जाता है। एक होता है उत्पादक वर्ग, एक होता है उपभोक्ता वर्ग और एक होता है अपघटक वर्ग, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। उत्पादक वर्ग जो होता है जैसे कि जो एक प्रकार से उत्पादन करता है भोजन का, उपभोक्ता जो एक प्रकार से उसको खाता है, और अपघटक एक प्रकार से ये होता है। तो उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक, ये तीन एक प्रकार से प्रकार के पूरी की पूरी संरचना होती है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। एक चीज़ यहाँ पर और अब मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा, अगर आपको एक प्रकार से कोर्स वगैरह लेना है या एक प्रकार से आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना जहाँ पर पीडीएफ वगैरह आपको हर एक सब्जेक्ट की मिलती रहती है, तो हर एक सब्जेक्ट की पीडीएफ मिलेगी और कोर्स आपको पूरा का पूरा हिंदी का या अन्य सब्जेक्ट का मिलता रहेगा। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ इसी पर आपको व्हाट्सएप पर एसएमएस कर देना है, ठीक है। आपके सारे सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, सभी सब्जेक्ट मतलब कि जिसमें आपका एक प्रकार से को करिकुलर वाला सब्जेक्ट जो है वो भी एक प्रकार से मैनेज करवाया जाएगा। को करिकुलर का भी model paper और उसकी एक प्रकार से वीडियोज़ लेक्चर और उसके पीडीएफ नोट्स भी आपको मिलते रहेंगे। तीन मेजर सब्जेक्ट, एक माइनर सब्जेक्ट और एक को करिकुलर सब्जेक्ट, कुल मिलाकर के पाँच सब्जेक्ट की क्लासेस आपको मात्र और मात्र कितने रुपए में कर दी गई हैं, मात्र और मात्र सौ रुपये में ही आपको एक प्रकार से दे दे मतलब कि दे दिया जाएगा और आपको एक प्रकार से ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा और आपकी तैयारी विधिवत होती रहेगी। तो आपको मात्र सौ रुपये पे करके एक प्रकार से कोर्स ज्वाइन कर लेना है और जैसे ही एक प्रकार से आपको मतलब क्या करना है, इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर एसएमएस करेंगे, बोलेंगे कि सर जी हमको कोर्स चाहिए, ठीक है, और कोर्स जैसे ही आप बोलेंगे हमको कोर्स चाहिए, तुरंत एक प्रकार से आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। आपको मात्र सौ रुपये पे करने होंगे, एक स्कैनर मैं सेंड करूंगा, उसी पर एक प्रकार से आपको मात्र हंड्रेड रुपये सेंड कर देने हैं, उसके बाद में आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा और आप आसानी से फिर उसमें पढ़ते रहिएगा, ठीक है। तो इसमें सारे सब्जेक्ट की पीडीएफ नोट्स वगैरह मिलते रहते हैं, इसके अलावा वीडियो लेक्चर्स आपको मिलते रहेंगे, इसके अलावा आपको model paper, mahasangram video, question paper विभिन्न विश्वविद्यालयों के जो पिछले वर्ष हो चुके हैं वो सब आपको यहाँ पर प्रोवाइड होते रहते हैं। तो फटाफट से आप लोग कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। इसीलिए अभी मात्र मतलब कि ये बहुत कम पैसे में रखा गया है, बाद में इसकी प्राइस हो सकता है बढ़ जाए, इसीलिए एक प्रकार जल्दी से जल्दी आप लोग एक प्रकार से कोर्स को ज्वाइन कर लें। अभी मात्र सौ रुपये में है, तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। इसमें आपका बड़ा फायदा है कि तीन चार सब्जेक्ट आपके जो भी हैं, जो भी आप पढ़ते हैं वो सब एक प्रकार से आपको इसी सौ रुपये में मिलते रहेंगे, ठीक है। चलें आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न अगला आपके आपके स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है भैया, पर्यावरण प्रबंधन की संकल्पना बताएं। पर्यावरण प्रबंधन यानी पर्यावरण को मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, पर्यावरण को तालमेल या पर्यावरण की जो एक प्रकार से क्वालिटी है उसमें घटोत्तरी बढ़ोतरी को कैसे मैनेज किया जाता है। क्योंकि आजकल पर्यावरण जो है वो लगातार एक प्रकार से अवनयन या निम्नीकरण की ओर लगातार बढ़ता जा रहा है। पर्यावरण लगातार मेरे प्यारे दोस्तों उसमें उसकी जो क्वालिटी है पर्यावरण की, environment की, वो घटती जा रही है। उस क्वालिटी को घटने से रोकना या उस क्वालिटी को एक प्रकार से बनाए रखना जो एक प्रकार से मनुष्य के जीवन के लिए अनुकूल दशाओं को एक प्रकार से बनाने में सहयोग करती है, उनको एक प्रकार से एक, अ, रोकना या पर्यावरण की क्वालिटी में जो गिरावट हो रही है उस गिरावट को रोकने का प्रयास करना पर्यावरण प्रबंधन कहलाता है। पर्यावरण प्रबंधन में सीधा-सीधा विकास एक प्रकार से को ऐसे विकास की तरफ मोड़ा जाता है जिससे पर्यावरण का नुकसान ना हो। आप विकास करें लेकिन उस विकास से पर्यावरण को कोई नुकसान ना हो, ये ध्यान रखें, इस तरीके का विकास करें, ठीक है। समझने का प्रयास करते हैं। पर्यावरण प्रबंधन वस्तुतः पर्यावरण प्रबंधन की यानी कि environment मैनेजमेंट या इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट, इसकी संकल्पना मानव तथा प्रकृति के बीच संतुलित सामंजस्य से रिलेटेड होती है, ताकि मनुष्य जो है वो पर्यावरण के तत्वों का लाभ उठा पाए और पर्यावरण का एक प्रकार से पर्यावरण भी संतुलित रहेगा तो मनुष्य एक प्रकार से ठीक-ठाक रहेगा। मनुष्य का ऐसे आजकल बहुत सारे बच्चे बीमार हो रहे हैं, बहुत सारे लोग बीमार हो रहे हैं, तमाम प्रकार की चीज़ें दिखाई पड़ रही समाज में, तो वो सब चीज़ें ना हो इसके लिए ज़रूरी होता है महोदय क्या कि पर्यावरण और मनुष्य के बीच में तालमेल बैठा रहे। इसी तालमेल को मैनेज करने का एक प्रकार से काम करता है पर्यावरण प्रबंधन, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो प्रकृति, मानव और प्रकृति के मध्य संतुलित सामंजस्य से रिलेटेड होता है पर्यावरण प्रबंधन, जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, भूमि, मिट्टी, वायु, वनस्पति, जंगल, जीव जो जंतु जंगल में रहते हैं वो जंगली जीव जंतुओं तथा खनिज संसाधनों की अधिकतम संभव कुशल व्यवस्था सम्मिलित होती है। यही कारण है कि पर्यावरण प्रबंधन तथा प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द है। यानी खनिजों का या संसाधनों का जो प्राकृतिक संसाधन है, जैसे प्राकृतिक संसाधनों में जैसे भूमि, मिट्टी, वायु, वनस्पति और तमाम प्रकार के जो खदानों में एक प्रकार से जो खाद्यान्न वगैरह पाए जाते हैं, या खाद्यान्न नहीं जो एक प्रकार से खनिज तत्व पाए जाते हैं, मिनरल्स, तो उन मिनरल, उन, उन मिन-, मिनरल्स का इतना उपयोग ना कर लें जिससे एक प्रकार से आने वाली जो पीढ़ी है उसके लिए कुछ बचे ना, या प्रकृति का, प्रकृति पर उसका प्रतिकूल प्रभाव पड़े, ऐसा ना करें। यानी ऐसा विकास ना करें जिससे एक प्रकार से आपको कोई नुकसान हो। प्रकृति को तो नुकसान होगा ही, प्रकृति के साथ साथ एक प्रकार से आपको भी नुकसान होगा, ठीक है। प्रकृति का नुकसान करेंगे तो प्रकृति आपका नुकसान जरूर करेगी, प्रकृति आपका निरसन कर देगी, प्रकृति आपको एकदम से जैसे कि आपने सुना होगा कि भाई जलवायु परिवर्तन के द्वारा क्या होता है, विनाश हो जाता है। अभी मान लेते तापमान में बहुत बढ़ोतरी हो जाए, लोग मरने लगेंगे। तापमान क्यों बढ़ रहा है? आजकल हम रेफ्रिजरेटर, एसी वगैरह लगा रहे हैं, इस वजह से एक प्रकार से खूब बढ़ रहा है टेम्परेचर, ठीक है। जल वृष्टि हो ही नहीं रही उतनी मात्रा में अलग अलग क्षेत्रों में। कहीं कहीं पर बारिश हो रही तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही, बाढ़ जैसी आपदाएँ आ रही हैं। कहीं कहीं पर बारिश ही नहीं हो रही, सूखा पड़ जा रहा है। कहीं कहीं पर एक प्रकार से आप देख रहे हैं कि दस दस दिन तक घाम ही नहीं निकलता, घाम मतलब धूप। और कहीं कहीं पर है कि हमेशा एक प्रकार से एकदम से सूर्य भगवान खोपड़ी पे चमकते हैं, यानी खूब ज़्यादा एकदम से घाम होता है, धूप होती है, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि प्रकृति के साथ अगर मनुष्य तालमेल बैठा करके चलेगा तब तो ठीक है, अगर तालमेल में दिक्कत हुई तो प्रकृति जो होती है एलिमेन एलिमिनेट कर देती है। एलिमिनेट मतलब होता है निरसन कर देती है, प्रकृति नष्ट कर देती है, ऐसा साफ हो जाती है एरिया के एरिया। कब प्रकृति का मोड़ घूम जाए और कब एक प्रकार से वो मनुष्य के अनुकूल दशाएं ही ना उत्पन्न करे तो क्या करोगे? कुछ नहीं कर सकते। जो लोग आज ये अपने आप को एकदम से सिरताज और भगवान बने बैठे हैं और बता रहे हैं कि हम प्रकृति को ऐसा कर देंगे, वो कर देंगे, कृत्रिम चीज़ें कर देंगे, वो सब क्षणिक हैं, ज़्यादा देर तक नहीं टिकेंगी। बहुत सारे लाइट और बल्ब का विकास हो गया, लेकिन क्या सूर्य भगवान की इतना प्रकाश एक प्रकार से कोई दे पाया? ठीक है, एक उसमें चौपाई आती है कि राका पति चार्यु मतलब कि खोडस उए, राकापति मतलब एक प्रकार से चंद्रमा, चंद्रमा अपनी सोलह कला से एक प्रकार से उदय हो जाए। राकापति खोडस उए, ठीक है, तारागण समुदाय, सारे तारागण तारागण इकट्ठा हो जाए, तारागण समुदाय, ठीक है। इसके अलावा आगे कहा गया कि जो है सकल गिरिन कर दमन कर, सब सकल माने होता सारे, गिरिन माने होता पर्वत, सारे पर्वतों को अगर एक साथ जला दिया जाए तो भी एक प्रकार से रात्रि का जो अंधकार होगा वो नहीं मिटा पाएंगे। रात्रि का अंधकार कब मिटेगा? जब सूर्य उदय होगा, उद्देत सविता। जब सूर्य उदय होता है, सूर्य की पहली लालिमा आती है, पूरे के पूरे सकल संसार में क्या होता है, एक प्रकार से उजाला हो जाता है, अंधकार एक प्रकार से समाप्त हो जाता है। लेकिन क्या करो, पूरे की चंद्रमा अपने सोलहों कला से निकल जाएं, सारे के सारे तारा इकट्ठा होकर के जलने लगें, लेकिन और सारे के सारे पर्वतों के साथ जला दिया जाए, लेकिन एक प्रकार से रात नहीं जाती है। रवि बिन रात न जाए, भगवान सूर्य के बिना एक प्रकार से रात्रि नहीं जाती है, ठीक है। तो इसी तरीके से एक प्रकार से जो है बहुत ज़रूरी होता है हर एक चीज़ का होना। तो पर्यावरण प्रबंधन और प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, प्राकृतिक संसाधन मतलब कि जल का आप उपयोग ठीक ठाक करें, वायु का उपयोग ठीक ठाक करें, उसकी गुणवत्ता का ध्यान रखें, उसमें क्वालिटी की गिरावट ना होने दें, ठीक है। ये यही सब आपको पर्यावरण प्रबंधन की मुख्य संकल्पना पारिस्थितिकी तंत्र प्रबंधन की संकल्पना है। यानी जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है इसको अगर बचा करके रखें तो वही एक प्रकार से पर्यावरण प्रबंधन में शामिल हो जाता है कुल मिला करके, ठीक है।
आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। वातावरण नियोजन या वातावरण प्रबंधन से क्या तात्पर्य है? वही चीज़ है, वातावरण नियोजन का तात्पर्य समुचित संसाधन उपयोग एवं संसाधन प्रबंध से है। जैसा कि टी एस सुखू ने लिखा है कि वातावरण नियोजन का केंद्रीय विषय प्राकृतिक और पारिस्थितिकी वातावरण पर मानव कार्यक्रम का दबाव घटाना अथवा न्यूनतम करना है। यह वातावरण में निहित संसाधनों का अधिक उपयोग, अवांछित उपयोग और दुरुपयोग ना कर, करने का प्रयास है। यानी कि कोई प्राकृतिक संसाधन है जो वातावरण के अंतर्गत पाए जाते हैं, उनका, उन संसाधनों का आप ज़्यादा उपयोग ना करें, उचित मात्रा में उपयोग करें, अवांछित उपयोग ना करें, यानी कि जब जो चाहिए, यानी जितना चाहिए उतना ही आप यूज करें, आप बेफालतू का यूज ना करें। तीसरी बात, दुरुपयोग ना करें। उसका दुरुपयोग मतलब क्या होता है कि जि-, जिसका एक प्रकार से इसका दूसरे उपयोग में ना लें या गलत उपयोग ना करें उसका, संसाधनों का, यही होता है वातावरण नियोजन, ठीक है। पर्यावरण अवनीकरण मतलब कि पर्यावरण अवनयन या पर्यावरणीय अवनयन या निम्नीकरण क्या होता है? पर्यावरण की क्वालिटी में कमी आना ही पर्यावरण अवनयनीकरण या फिर एक प्रकार से पर्यावरण अवनयन या एक प्रकार से पर्यावरणीय निम्नीकरण कहलाता है। यानी जब पर्यावरण की क्वालिटी, वायु की गुणवत्ता में कमी आती है, जल की गुणवत्ता में कमी आती है, तापमान की गुणवत्ता में या तापमान बढ़ता है या घटता है, इस तरीके की चीज़ें जब सामने आती हैं तो वही एक प्रकार से पर्यावरणीय निम्नीकरण होता है। मृदा की क्वालिटी में कमी आती है, वायु की क्वालिटी में कमी आती है, ठीक है। इस तरीके से जब भी पर्यावरण की सकल क्वालिटी में कमी आती है, ठीक है, उसकी विशेषताओं में कमी आती है, उसके गुण में कमी आती हैं, तो वही सब एक प्रकार से पर्यावरणीय निम्नीकरण होता है, ठीक है। समझते हैं, यदि मानवीय या अन्य कारकों के कारण, यानी मानव के कारण हो या कोई अन्य कारण हो, भौतिक पर्यावरण, पर्यावरण के कुछ घटकों की इतनी अधिक क्षति हो जाती है। भौतिक पर्यावरण मतलब क्या होता है? जल, मृदा, तापमान, आर्द्रता, ठीक है, नमी, ये सब, ठीक है। तो इन सब में कमी आ जाए या इसकी अधिक क्षति हो जाती है तो उसकी भरपाई अंततः निर्मित स्वतः नियामक क्रियाविधि के द्वारा नहीं हो सकती। यानी कभी-कभी क्या होता है, जिन चीज़ों का हम उपयोग करते हैं, जैसे अगर हम उचित मात्रा में जल का उपयोग करेंगे तो जल एक प्रकार से क्या होता है, एक स्वतः नियामक प्रक्रिया होती है, ठीक है, भरपाई उसकी हो जाती है स्वतः नियामक प्रक्रिया के द्वारा। यानी मान लेते हैं 10 लीटर पानी था, हमने 1 लीटर पानी निकाल लिया, ठीक है, तो 1 लीटर पानी एक दिन में बन रहा है, तो 1 लीटर पानी मैंने एक दिन में खर्च कर लिया, तो 1 लीटर पानी फिर से बन गया और वो भरपाई हो गई, ये स्वतः नियामक प्रक्रिया के द्वारा। लेकिन जब 1 लीटर पानी दिन में बनता है और हम 2 लीटर डेली निकालेंगे तो क्या होगा, 2 लीटर निकाला, 1 लीटर आया, फिर 1 लीटर कम हुआ, फिर दूसरे दिन ऐसे इस तरीके से 10 दिन तक हम यूज कर लेंगे, सब खत्म हो जाएगा पानी, 15 दिन में सारा पानी आपका समाप्त हो जाएगा। इस तरीके से क्या होता है कि जब भी आप एक प्रकार से यूज करें किसी भी चीज़ का, तो जितना एक प्रकार से ऐसा यूज करें जिससे क्या हो, स्वतः नियामक प्रक्रिया जो पर्यावरण की है उन क्रियाविधि के द्वारा उस चीज़ की पूर्ति अगर हो जाती है तब तो ठीक ठाक तरीके से आप उपयोग कर रहे हैं, लेकिन अगर उसकी पूर्ति नहीं हो पाती है तो वही एक प्रकार से पर्यावरणीय निम्नीकरण या अवनयनीकरण है, ठीक है।
ठीक है, ध्यान रखेंगे। इससे पर्यावरणीय दशाओं का जैवमंडल के जीवों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। जैवमंडल मतलब कि जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल, इन तीनों पर एक प्रकार से प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, बुरा प्रभाव पड़ता है। भौतिक पर्यावरण में इस प्रकार मानवजनित परिवर्तनों को पर्यावरण का अवनयन कहते हैं। अर्थात पर्यावरण को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। पर्यावरण अवनयन को देखिए, पर्यावरण अवनयन जो होता है वह अवस्था होती है, वह सिचुएशन होती है जिसमें क्या होता है, जिसमें पर्यावरण के भौतिक संघटक में जैविक प्रक्रमों, विशेषता मानव, जैविक प्रक्रम मतलब क्या होता है, मनुष्य के द्वारा, ठीक है, भौतिक संगठन मतलब जल, वायु, ठीक है, मृदा, ठीक है, आर्द्रता, ये सब एक प्रकार, तापमान, तो भौतिक संघटक ये होते हैं। मानव की जैविक प्रक्रम यानी मानव के द्वारा, मानव की क्रियाओं के द्वारा इस सीमा तक ह्रास, ह्रास माने होता है कमी होना, यानी कि जो जैविक प्रक्रम है, जैविक प्रक्रम मतलब मनुष्य के द्वारा एक प्रकार से जो भौतिक संगठक हैं, वायु, जल, मृदा, ठीक है, तापमान, इसमें मनुष्य की क्रियाओं के द्वारा इस सीमा तक कमी आ जाती है, ह्रास हो जाता है कि उससे पर्यावरणीय जो होता है स्वतः नियामक प्रक्रिया जो होती है पर्यावरण के द्वारा, जिससे एक प्रकार से उसकी पूर्ति होती है, वह पूर्ति नहीं हो पाती है ठीक तरीके से। इसके परिणाम स्वरूप जीव जंतुओं और वनस्पतियों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगता है, जिससे एक प्रकार जीव जंतु मरने लगते हैं या जीव जंतु एक प्रकार से उनके लिए उचित दशाएं नहीं रह जाती हैं। आजकल जैसे बाघ की संख्या कम हो रही है, ऐसे ही आप देखते हैं कि बाघ के अलावा गौरैया पक्षी आजकल आपको नहीं दिख रही होंगी, गिद्ध आपको आजकल बहुत कम दिख रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से सारी चीज़, चूँकि आजकल एक प्रकार से अब ये सब कहना उचित ना होगा, तो चलें आगे बढ़ते हैं। तो कहीं ना कहीं पे आजकल गिद्ध नहीं दिख रहे हैं और ऐसे कई सारे जीव हैं जो विलुप्त प्राय जीव हैं एक प्रकार से, जो एक प्रकार से इस दौरान नहीं दिख रहे हैं। उसका रीजन यही है कि मनुष्य एक प्रकार से पर्यावरण का एक प्रकार से बिना सोचे समझे दोहन कर रहा है और पर्यावरणीय अवनयनीकरण हो रहा है, पर्यावरण अवनयन एक प्रकार से अपने चरम पर है। अगला क्वेश्चन आ चुका है, पर्यावरणीय शिक्षा से क्या आशय है? एजुकेशनल जो मतलब एजुकेशन होता है, एनवायरमेंटल एजुकेशन या एनवायरमेंट एजुकेशन। पर्यावरणीय शिक्षा को समझाने के लिए हमें सर्वप्रथम शिक्षा की परिभाषा को समझना होगा। शिक्षा समिति और अशिक्षित व्यक्ति के बीच का अंतर होता है। शिक्षा का कार्य होता है व्यक्तिगत स्तर पर शुरू होकर के अंततः निम्न स्तर पर सर्वव्यापी उद्देश्यों को प्राप्त करवाना। शिक्षा व्यक्तित्व का विकास करती है और कुछ सीमा तक निर्माण भी करती है व्यक्तित्व का, यानी शिक्षा के द्वारा पर्सनालिटी डेवलप होती है। इस शिक्षा की उत्पत्ति व्यक्ति के चतुर चतुर्दिक व्याप्त पर्यावरण में ही होता है। चतुर्दिक मतलब कि जो पर्यावरण चौतरफा एक प्रकार से मनुष्य को घेरे हुए है, उसी एक प्रकार से जो है उसी के प्रभाव में एक प्रकार से क्या होता है, इसका शिक्षा का विकास होता है, मनुष्य के व्यक्तित्व का विकास होता है। पर्यावरणीय शिक्षा को हम स्वाभाविक या प्राकृतिक या संतुलित या नवीनता और परिवर्तन के आधार पर प्रगतिशील शिक्षा मान सकते हैं। पर्यावरण में अनेक प्रकार के उद्दीपन होते हैं जो विविध प्रकार के मनुष्य को प्रभावित करते हैं एवं इंद्रिय जन्य ज्ञान के फलस्वरूप मनुष्य को प्रत्येक क्षण नई अनुभूतियाँ प्रदान करते हैं। इन्हीं अनुभूतियों पर पर्यावरणीय शिक्षा आधारित होती है। कुल मिलाकर के अगर मैं आपको बताऊँ, पर्यावरणीय शिक्षा का मतलब ये होता है कि पर्यावरण के बारे में लोगों को यह बताया जाए कि पर्यावरण जो होता है एक प्रकार से उसको, उसमें कमी ना आने दे। पर्यावरण की क्वालिटी कितनी होनी चाहिए, वायु की गुणवत्ता में कमी कब आती है, किस चीज़ को करने से आती है, या एक प्रकार से जो आजकल आप human values and environmental studies जो 3rd semester में आपको को करिकुलर के रूप में पढ़ना है, को करिकुलर जो आपका सब्जेक्ट है अनिवार्य प्रश्न पत्र, इसमें आपको ba 3rd semester में human values and environmental studies ही पढ़ना है। तो उसमें एक प्रकार से क्यों इसको पढ़ाया जाता है, ताकि एक प्रकार से आप अपने पर्यावरण के बारे में जानें, अपनी पर्यावरण की जो क्वालिटी घट रही है उसके बारे में समझें और पर्यावरण के जो एक प्रकार से क्वालिटी है उसमें बढ़ोतरी कैसे हो सकती है इसके बारे में जानें। तो यही पर्यावरणीय शिक्षा होती है, ताकि पर्यावरण के बारे में जो जनमानस है उन तक एक प्रकार से पर्यावरण की एक प्रकार से जो जानकारी है उसको पहुँचाई जाए, ताकि वो पर्यावरण के प्रति सचेत हो सके, पर्यावरण को एक प्रकार से दूषित ना कर पाएँ, वातावरण को शुद्ध रखें, वायु, जल, मृदा, तापमान, इनकी एक प्रकार से जो क्वालिटी है या जो एक प्रकार जो उपयुक्त क्वालिटी है उसको बनाए रखने में मदद करे लोगों की। तो पर्यावरणीय शिक्षा इसीलिए दी जाती है, ठीक है। तो यही पर्यावरणीय शिक्षा है जिससे व्यक्ति ये जान पाते हैं। जैव विविधता। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जैव विविधता क्या है भाई बताएँ। जैव विविधता, जैव माने होता है जीव, विविधता माने होता है कई प्रकार के जीव। जब इकट्ठा विविधता माने कई प्रकार के जीव एक ही स्थान पर रहते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, वह एरिया जैव विविधता वाला क्षेत्र कहलाता है। उसको एक प्रकार से हाट जोन भी कहते हैं। किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाने वाली जंगली तथा पालतू जीव जंतुओं एवं पादपों की प्रजातियों की बहुलता को जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। यानी जब भी एक प्रकार से जंगली जीव जंतु, पालतू जीव जंतु और पादप, पादप माने तमाम प्रकार की वनस्पतियाँ, घास फूस, ये सब, इनकी सबकी कई प्रजातियाँ इकट्ठे खूब ज़्यादा मात्रा में रहती हैं, तो वह एरिया एक प्रकार से जैव विविधता का एरिया कहलाता है, बायोडाइवर्सिटी कहलाता है अंग्रेजी में। जैव विविधता से तात्पर्य जैवमंडल में पाए जाने वाले जीव जंतु, पादप और सूक्ष्म जीवों के बीच में जो अनुवांशिक, जातिगत और पारिस्थितिक स्तर पर पाई जाने वाली जो विविधता होती है उनसे होता है। कुल मिलाकर के जैव विविधता से अभिप्राय सजीवों, सजीवों मतलब वनस्पति और प्राणी जो होते हैं वो सजीव होते हैं, ठीक है, उसमें पाए जाने वाले जातीय भेद से होता है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। किसी क्षेत्र में किसी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाली प्राणियों की जातियों की संख्या व पादप उस क्षेत्र की जैव विविधता को दर्शाते हैं। यानी कि पादप मतलब कितनी वनस्पतियाँ किस किस प्रजाति की हैं और मनुष्य के मतलब कि एक जीव जंतु कितने हैं, जो तमाम प्रकार के प्राणी, प्राणी मतलब एक प्रकार से जो जीव जंतु हैं वो सब, ठीक है। पादप माने जो घास फूस वनस्पतियाँ तमाम हैं वो सब, ये सब मिल करके जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी का निर्माण करते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के संचालन के लिए जैव विविधता का बने रहना बड़ा जरूरी होता है। जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था बहुत बड़े प्रसिद्ध कीट वैज्ञानिक थे ई ओ विल्सन। ई ओ विल्सन नाम के एक महान वैज्ञानिक हैं, कीट वैज्ञानिक हैं। उन्होंने 1986 में 1986 में जैव विविधता पर अमेरिकन फोरम के लिए प्रस्तुत प्रतिवेदन में उन्होंने राष्ट्रीय संसाधन परिषद को जैविक विविधता यानी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी या बायोडाइवर्सिटी जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, इसकी जगह पर जैव विविधता शब्द का सुझाव दिया। तभी से यह शब्द एक संकल्पना के रूप में जैव वैज्ञानिकों, पर्यावरणविदों और राजनीतिज्ञों के द्वारा एक प्रकार से विस्तृत रूप से अपनाई गई और इसको हम जान पाते हैं। तो जैव विविधता मतलब वह क्षेत्र जहाँ पर मनुष्य की, जीव जंतुओं की और मतलब मनुष्य कहना उचित ना होगा, जीव जंतुओं की, पालतू पशुओं की, जंगली पशुओं की, जंगली पशु, जीव जंतु और तमाम प्रकार के वनस्पतियाँ, तमाम प्रकार के घास फूस, ये सब इकट्ठा पाए जाते हैं, तमाम प्रकार की प्रजाति जाति के, और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और एक प्रकार से एक तंत्र का निर्माण करते हैं। वही एरिया बायोडाइवर्सिटी कहलाती है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस मैं लगातार देता रहता हूं और ऐसे ही model paper हर एक सब्जेक्ट के आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, चलिए वीडियो को शेयर करते रहिएगा सभी दोस्तों के पास अपने। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, एची लक्ष्य क्या है, एची टारगेट जिसको बोलते हैं वो क्या है। देखिए, नगोया में एक सम्मेलन हुआ था जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी को संरक्षित करने के लिए एक प्रकार से नगोया सम्मेलन हुआ था, जो 10 वर्षीय रणनीति बनाई गई थी। 10 मतलब कि 10 साल की एक स्ट्रेटजी बनाई गई थी, रणनीति बनाई गई थी 10 साल के लिए। ठीक है, वह एची लक्ष्यों के नाम से जानी जाती है। 10 मतलब कि 10 साल के लिए एक रणनीति बनाई गई थी, किसके लिए, जैव विविधता के संरक्षण के लिए, ताकि जीव एक प्रकार से बने रह सके और जीवों की जो प्रजातियां हैं वो नष्ट ना हो सके, जीवों की प्रजातियां बनी रह सकें। इसके लिए एक रणनीति बनाई गई नगोया सम्मेलन में, वही एची लक्ष्य के नाम से जानी जाती है। इन्हें एची लक्ष्य नाम देने के पीछे कारण यह था कि एची जो है वो जापान का परफेक्चर प्रांत है, मतलब परफेक्चर प्रांत है जापान का, जिसकी राजधानी नगोया है। ठीक है, एची लक्ष्यों के रूप में मुख्य रूप से 20 लक्ष्यों को एक प्रकार से सम्मिलित किया गया, यानी 20 टारगेट फिक्स किए गए और वो 20 टारगेट को मतलब कि कई प्रकार के थे, ठीक, जिनमें कुछ टारगेट मैं आपको बताऊंगा। रणनीति की दृष्टि से इन्हें 5 भागों में बांटा गया है। रणनीतिक स्तर पर इन लक्ष्यों को 5 शीर्षकों के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, 5 शीर्षक इस प्रकार से हैं, जिसमें एक प्रकार से क्या करना था एक ही लक्ष्य में, पहले बात जैव विविधता के क्षय के कारण क्या है इसको जानना, यानी कि जैव विविधता में ह्रास कैसे हो रहा है और क्यों हो रहा है, यानी जैव विविधता या जीवों की क्वालिटी या जीव क्यों नष्ट हो रहे हैं, जीवों की क्वालिटी में कमी क्यों आ रही है, इसका पता लगाना, इसके कारण को पता करना पहला लक्ष्य। दूसरा लक्ष्य, जैव विविधता पर दबाव में कमी क्यों आ रही है, जैव विविधता एक प्रकार से बढ़ क्यों नहीं रही, घट क्यों नहीं, इसके बारे में पता करना। इसके अलावा सभी स्तरों पर जैव विविधता की संरक्षा करना, सॉरी सुरक्षा करना, ठीक है। इसके अलावा जैव विविधता से प्राप्त जो लाभ होते हैं उनको बढ़ाना, ताकि जैव विविधता से हमको लाभ भी मिल सके और वो सुरक्षित भी रह सके।
इसके अलावा जैव विविधता के क्षेत्र में क्षमता निर्माण की प्राप्ति, ठीक है, इस तरीके से यानी कि कैपेसिटी निर्माण हो सके, जैव विविधता और बढ़ सके, इस बारे में एक प्रकार से सब लक्ष्य रखे गए नगोया में, ठीक है। इसी को एक प्रकार से एची लक्ष्य कहा जाता है, जिसमें 20 लक्ष्य रखे गए थे, जिनको 5 भागों में आप बांट करके पढ़ सकते हैं। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। प्रश्न है भूमंडलीय तापन यानी ऊष्मन या वैश्विक तापन, भूमंडलीय तापन या अंग्रेजी में इसी को क्या बोलते हैं, ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू? ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। किसको? इसी को क्या बोलते हैं? ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं, वैश्विक तापन। वैश्विक मतलब होता है विश्व, पूरा का पूरा संसार या पूरा का पूरा वातावरण जो है वो गर्म हो जाए। तापन माने तापमान बढ़ जाए, ठीक है, या ऊष्मन माने क्या होता है, तापमान बढ़ जाए, ठीक है। वार्मिंग मतलब होता है क्या, हीट हो जाए पूरा का पूरा वातावरण, ठीक है। ग्लोबल माने पूरा संसार, ठीक है, ऐसा नहीं केवल भारत का ही, पूरे संसार का, ठीक है। तो वही होता है एक प्रकार से इसमें। तो कहने का मतलब ये है कि पूरा संसार गर्म कब होता है, वातावरण के गर्म होने से बड़ा नुकसान होता है। और इन एक प्रकार से वातावरण गर्म क्यों होता है, इसके पीछे रीज़न है, कारण है। कार्बन डाइऑक्साइड जो है एक ऐसी गैस है जो वातावरण को एक प्रकार से बेसंभार गर्म करती है। जैसे जैसे जनसंख्या मनुष्य की बढ़ती जाती है, तमाम प्रकार के कारखाने रहते हैं, उनसे तमाम प्रकार की गैसें निकलती हैं, उन्हीं गैसों के परिणाम स्वरूप वातावरण लगातार वातावरण का तापमान बढ़ रहा है। वातावरण के तापमान बढ़ने से क्या होता है कि एक प्रकार से जो ग्लेशियर हैं, जो बर्फ़ के बड़े-बड़े पहाड़ होते हैं, वो पिघलना स्टार्ट कर देते हैं। और जब ग्लेशियर पिघलते हैं तो नदियों का जो जलस्तर है वो बढ़ने लगता है, नदियों में तीव्र गति से बहाव उत्पन्न होता है, नदियों के जो बांध होते कभी-कभी टूट जाते हैं, या नदियों पर जो एक प्रकार से जो बांध वाले एरिया है वहाँ पर बाढ़ आ जाती है, ठीक है। और इसके अलावा नदियों के पानी की बढ़ोतरी के साथ साथ नदियों का पानी चूँकि समुद्र में गिरता है तो समुद्र का जलस्तर भी बढ़ जाता है। समुद्र के जलस्तर बढ़ने से क्या होता है, जो द्वीपीय इलाके होते हैं, इसके किनारे किनारे वाले इलाके, वो सब डूब जाते हैं, इससे जन और धन की बड़ी हानि होती है। तो ये एक प्रकार से वैश्विक तापन होता है, वातावरण का गर्म होना ही वैश्विक तापन कहलाता है। भूमंडलीय तापन से अभिप्राय भूमंडल पर बढ़ने बढ़ते तापक्रम से है। भूमंडलीय उष्णता या भूष मतलब कि जो भूमंडल गर्म हो रहा है, आज विश्व की महत्वपूर्ण समस्या बन गई है। भूमंडलीय उष्णता के कारण संपूर्ण पृथ्वी की जलवायु में परिवर्तन हो रहा है और लगातार परिवर्तन एक प्रकार से जो तापमान में के परिवर्तन है, तापमान के बढ़ोतरी से ही आपको देखने को मिल रहा है। क्योटो संधि हुई थी, क्योटो प्रोटोकॉल, उसके अंतर्गत छः प्रकार की हरित गैसें बताई गई थी। हरित गैसें को ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं। ग्रीन हाउस गैसेस बेसिकली क्यों इसको कहा जाता है, ये ऐसी गैसें होती हैं जो वातावरण को गर्म करने के लिए उपयोगी होती हैं, गर्म करती हैं। अच्छा, ग्रीन हाउस इसको क्यों कहते हैं? ग्रीन माने होता है हरा और हाउस माने होता है घर, यही तो होता है। तो ग्रीन हाउस गैस जो होता है एक, जहाँ पर ठंडे इलाके, जैसे कि जो ध्रुवीय इलाके होते, ध्रुव वाले इलाके, ध्रुव मतलब कि जैसे पोल वाले इलाके, जैसे पृथ्वी आपने पढ़ा होगा, ये पृथ्वी है। मैं बहुत, मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, इस वजह से मैं थकावट फील हो रही है आज, ठीक है। ये महोदय, ये आपका क्या है, ये विषुवत रेखा वाली एरिया है पृथ्वी। इस एरिया में एक प्रकार से बहुत गर्मी होती है। यहाँ पर हम लोग रहते हैं तो यहाँ पर एक प्रकार से गर्मी यानी यहाँ पर अनुकूल दशा होती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो व्यक्ति यहाँ पर रहते हैं महोदय ना, यहाँ पर जो व्यक्ति यहाँ पर रहते हैं महोदय ना, कहाँ पर, यहाँ पर देखें बड़े ध्यान समझें, यहाँ पर और जो यहाँ पर रहते हैं, यहाँ पर ठंडी इलाका है, ठंडी बहुत पड़ती है, ठीक है। ये ध्रुव, इसी को बोलते हैं ध्रुव, पोल बोलते हैं, ठीक है। ये होता है आपका नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव, ये होता है दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल यानी कि दक्षिणी ध्रुव, मतलब दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव जो हैं, यहाँ पर ठंडी खूब ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर एक प्रकार से ठंडी जब ज़्यादा होती है तो यहाँ पर खेती कर पाना एक प्रकार से मुश्किल होता है। यानी ऐसी खेती जो गर्म इलाकों में होती है, जिसके लिए वातावरण एक प्रकार से गर्म चाहिए, तापमान ज़्यादा चाहिए, ऐसी खेती यहाँ पर एक प्रकार से नहीं हो पाती हैं। इसलिए उस फसल का मज़ा लेने के लिए वैज्ञानिकों ने एक एक हाउस यानी एक घर का निर्माण किया, जो घर एक प्रकार से बनाया गया, जो एक प्रकार से वातानुकूलित, जैसे एक प्रकार से एक घर बनाया गया जो कि एक प्रकार से ऐसे था। अब इस घर में कुछ ऐसे सिस्टम लगा दिए गए कि वातावरण मतलब सूर्य का प्रकाश आए और इस प्रकाश ये अंदर तो घुस जाए इसमें, लेकिन ये एक प्रकार से प्रकाश बाहर ना निकल पाए, या इनमें ऐसी गैसों को छोड़ दिया, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydrochlorocarbon, इस तरीके से सल्फर हेक्साफ्लोराइड जो है ये सब एक क्लोरोफ्लोरोकार्बन या पर क्लोरोकार्बन, इन सभी गैसों को छोड़ दे ताकि एक प्रकार से वातावरण यहाँ का गर्म रहे। सूर्य की किरणें आती तो हैं लेकिन इसकी उष्मा यहीं पर रुक जाती पूरे के पूरे एरिया में और बाकी किरणें निकल जाती हैं। उष्मा जो गर्मी है, सूर्य की गर्माहट है किरणों की, वो रुक जाती है और ये पूरा का पूरा एरिया या पूरा का पूरा घर जो होता है ये एक प्रकार से तापमान इसका बढ़ जाता है। ये तापमान एक प्रकार से उस फसल के लिए उपयोगी तापमान सिद्ध होता है और वहाँ पर खेती या सब्जी की खेती, अभी जो भी खेती गर्म इलाकों में होती है उसका मज़ा ले लेते हैं। तो ग्रीन हाउस गैस इसीलिए बनाया गया था और इन गैसों का प्रयोग करके। अब यही गैस एक प्रकार से वातावरण को प्रभावित कर रही, वातावरण को गर्म कर रही। जिस तरीके से ग्रीन हाउस गैस गर्म होता था, इसी तरीके से आज वातावरण जो है वो गर्म हो रहा है। इसीलिए ग्रीन हाउस गैसेस से वातावरण गर्म होता है और इसलिए इसको ग्रीन हाउस गैस कहते हैं, क्योंकि इसने ये एक प्रकार से जिस तरीके से जो है यूरोप की कंट्रीज़ में ग्रीन हाउस का प्रयोग करते हैं, उसी तरीके से आजकल वातावरण की स्थिति बन चुकी है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं।
समझते हैं भाई। तो ये है ग्रीन हाउस, ठीक है, जो मैंने आपको समझाया। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो भूमंडलीय तापन से अभिप्राय भूमंडल पर बढ़ते तापक्रम से है। भूमंडलीय उष्णता आज विश्व की महत्वपूर्ण समस्या बन गई है। भूमंडलीय उष्णता के कारण संपूर्ण पृथ्वी की जलवायु में परिवर्तन हो रहे हैं। क्योटो संधि के अंतर्गत छह प्रकार की हरित गैसों के बारे में बताया गया और ऐसी गैसें पहचान की गई जो मुख्यतः भूमंडलीय उष्णता के लिए उत्तरदायी हैं। ये गैसें निम्नलिखित हैं। पहली गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। वातावरण को सबसे ज़्यादा गर्म करने वाली गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। वातावरण को सबसे ज़्यादा प्रदूषित करने वाली गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड में सी ओ टू होता है, यानी कि ये सी ओ टू है, और कार्बन मोनोऑक्साइड होता है सी ओ, ठीक है। डाई माने होता है दो ठू ऑक्सीजन और मोनो माने होता है एक ठू ऑक्सीजन, ठीक है, समझ रहे हैं ना चीज़ों को। मीथेन सी एच फोर, ठीक है, इसके अलावा मतलब सी एच थ्री या C H four, nitrous oxide, hydrofluorocarbon, perchlorocarbon, sulphur hexafluoride, ये छह गैसें ऐसी हैं जिसके द्वारा भूमंडल गर्म होता है और इस वजह से एक प्रकार से वैश्विक तापन उत्पन्न होता है। इनके अलावा 25 अन्य गैसें भी पहचानी गईं जो कि ग्रीन हाउस गैस हैं तथा भूमंडलीय उष्णता को प्रभावित करती हैं, भूषण मतलब भूमंडलीय उष्णता को या ग्लोबल वार्मिंग में मदद करती हैं, ठीक है, ये ग्लोबल वार्मिंग है। अगला क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला क्वेश्चन है मरुस्थलीकरण के बारे में बताएं। मरुस्थली वाला होता है, मरु माने होता है मरी हुई, स्थल माने स्थल, करण माने होता है एक प्रक्रिया, यानी एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा स्थल का क्या हो जाए, मरा हुआ एक प्रकार से स्थल बन जाए, यानी कि एक प्रकार से उपजाऊ भूमि का मृत भूमि या एक प्रकार से अनु अनुपजाऊ होना ही एक प्रकार से, या एक प्रकार से जो उपजाऊ भूमि है उस उपजाऊ भूमि के अनुपजाऊ होने की प्रक्रिया ही मरुस्थलीकरण कहलाती है। सिंपल सी बात, मरुस्थलीकरण का अर्थ समझे, उपजाऊ भूमि का मरुस्थली भूमि में परिवर्तन होना हो जाना ही मरुस्थलीकरण होता है। पारिस्थितिक विद एवं पर्यावरणवित्ता इसे एक क्रमिक प्रक्रिया मानते हैं, चूँकि एक बैग नहीं होता, एक लंबे समय से एक प्रकार से लंबे समय के बाद में प्रक्रिया संपन्न होती है, जो जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, मृदा, जीव जंतु और मानवीय क्रियाओं का परिणाम होता है। इसे मानव के द्वारा पारिस्थितिकी क्रम में अवरोध माना जाता है, क्योंकि मनुष्य के द्वारा ही ऐसा होता है। जब लगातार आप किसी एक ही फसल को किसी खेत में बोते रहेंगे लगातार लगातार, तो वो खेत नीपस हो जाएगा, वहाँ पर एक प्रकार से अनुर्वर मिट्टी हो जाएगी, ठीक है। तो ये मरुस्थली हो, ये मरुस्थल होता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। फटाफट से देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा सभी लोग, ठीक है। प्रश्न आपका है महोदय, टिहरी बांध की स्थिति पर विस्तार से बताइए। टिहरी बांध एक प्रकार से जो है नदियों पर चूंकि बांध बनाया जाता है तो टिहरी नाम का इलाका है, वहीं पर एक प्रकार से टिहरी जनपद है, गढ़वाल हिमालय के आसपास पड़ता है, ठीक है। वहीं पर बाढ़ मतलब बांध बनाया गया नदी पर। देखिए टिहरी बांध परियोजना उत्तराखंड राज्य में एक टिहरी नाम का जिला है, गढ़वाल हिमालय के आसपास पड़ता है, उसी में बन रही है टिहरी बांध परियोजना, मतलब अब बन चुकी है। भौगोलिक दृष्टि से टिहरी बांध जो है इसका स्थल जो है बत्तीस डिग्री बाईस मिनट चौवन सेकंड उत्तरी अक्षांश तथा अठहत्तर डिग्री इकतीस मिनट और जीरो तीन सेकंड पूर्वी देशांतर के बीच में स्थित है। ये ये देशांतर और अक्षांश, ये अक्षांश रेखाएं होती हैं, ये देशांतर रेखाएं होती हैं, ठीक है। तो इसमें जो सैंतीस डिग्री मतलब जो बत्तीस डिग्री एक प्रकार से रेखा है आपका अक्षांश जो होता है, या यहाँ पर बत्तीस डिग्री लगभग यहाँ पर आपका आएगा, ठीक है। और पूर्वी देशांतर मतलब कि पूरा मतलब ये वाला एरिया, तो यहीं के आसपास यहीं पर एक प्रकार से उत्तराखंड में आपको दिखाई पड़ेगा ये, ठीक है। ये इसी को एक प्रकार मतलब यही अक्षांश और देशांतर के बीच का एरिया जो यहाँ पर डाटा लिखा है नंबर अठहत्तर मिनट और बत्तीस मिनट, ठीक है, बत्तीस डिग्री और अठहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर के बीच में स्थित है। टिहरी बांध का मुख्य स्थल भागीरथी नदी और भीलांगना नदी, जो दो नदियाँ मिलती हैं इकट्ठा, उसी दो नदियों के संगम पर, जिसको गणेश प्रयाग के नाम से जानते हैं, वहीं पर एक प्रकार से ये परियोजना यानी टिहरी बांध बनाया गया है। उसके ठीक बिल्कुल समीप स्थित है। इस स्थल पर नदी तल की समुद्र से औसत ऊंचाई लगभग 603 मीटर ऊंची है। बांध जलाशय का क्षेत्र जो है डूब क्षेत्र तीन ओर से 1000 मीटर से लगभग 2000 मीटर की ऊंचाई वाली पर्वत श्रृंखलाओं के द्वारा घिरा हुआ है। टिहरी बांध स्थल उत्तरकाशी से 70 किलोमीटर और देहरादून से 126 किलोमीटर, मसूरी से छिहत्तर किलोमीटर और ऋषिकेश से इक्यासी किलोमीटर दूर स्थित है, ठीक है। इसके बारे में अगर आपको टिहरी बांध परियोजना के बारे में आपको मैं दिखाऊं, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर जो है थोड़ा सा आपको यहाँ पर गूगल करके समझाने का प्रयास करता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चलें आपको दिखाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। यहाँ पर टिहरी परियोजना के बारे में आपको थोड़ा सा गूगल पर दिखा, टिहरी बांध कैसे होता है उसको आपको दिखा दें, बैराज वगैरह कैसे होते हैं। देखिए टिहरी बांध, टिहरी टिहरी बांध, ठीक है। टिहरी बांध ये वाला बांध जो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये है टिहरी बांध, ठीक है। अभी आ जाएगा। ये है भैया देखें, ये है टिहरी डैम, ठीक है। ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये टिहरी बांध है। ये देखें, ये भीलांगना और भागीरथी नदी के संगम पर आपको ये बांध एक प्रकार से मिलेगा। ये एक प्रकार से नदी आप देख रहे हैं बह रही है, ठीक है। इसी पर एक प्रकार से टिहरी बांध बनाया गया है, ये देख सकते हैं आप। ये आप देखें, ये ये डैम देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये, ठीक है, देख रहे हैं ये, ये यही डैम है।
ठीक, टिहरी डैम जो है ये आपका उत्तराखंड में है। क्लियर। विकास पर एक प्रथम प्राथमिक बांध है जो उत्तराखंड के राज्य टिहरी जिले में स्थित है और इसे स्वामी राम तीर्थ बांध भी कहा जाता है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, इसके अलावा यह बांध हिमालय की दो महत्वपूर्ण नदियों पर बना हुआ है, जिसमें एक गंगा नदी की प्रमुख सहयोगी नदी भागीरथी और दूसरी भीलांगना नदी है। इन्हीं के संगम पर बना हुआ है जिसको गणेश प्रयाग के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये बात मैंने आपको बताई, ये सारी जानकारी और लिखी हुई है। हालांकि अब चलते हैं अपने पॉइंट पर और समझने का प्रयास करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया भाई टिहरी डैम जो है वो कैसा होता है। बिल्कुल, चले आपदा प्रबंधन। प्रश्न है आपका, आपदा प्रबंधन के बारे में बताएं। देखिए आपदा जो होती है उसका मतलब होता है कोई आपदा, कोई ऐसी समस्या आ जाए जिसका कोई अचानक मतलब जिसका पता आता ना हो, ठीक है, उसी को आपदा बोलते हैं। तो आपदा को एक प्रकार से मैनेज करना, आपदा को कम करना या आपदा को रोकना, आपदा प्रबंधन का मतलब आपदा को रोकना नहीं है। आपदा प्रबंधन का मतलब होता है आपदा से जन और धन की हानि कितनी कम हो इसकी व्यवस्था करना ही आपदा प्रबंधन होता है। आपदा प्रबंधन प्राकृतिक और मानव निर्मित जो आपदाएं होती हैं उसके दौरान जीवन व संपत्ति की रक्षा करने से करने व आपदा के प्रभाव को कम करने हेतु विशेष तैयारी की एक प्रक्रिया होती है। आपदा प्रबंधन सीधे खत, सीधे खतरे को ख़त्म नहीं करता है, बल्कि यह योजना बना करके, एक प्लान करके जोखिम को कम करने में सहायता करता है। किसी भी आपदा के दौरान, आपदा ऐसे अचानक से मानव निर्मित आपदा होती है एक, और एक होती है भैया प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदाएं जो होती हैं वो एक प्रकार से बड़ी खतरा, जैसे बाढ़, भूकंप, ठीक है, सूखा, या एक प्रकार से जो है सुनामी, ज्वालामुखी, ये सब एक प्रकार से प्राकृतिक आपदाएं हैं। अगला आपदा के प्रकार, आपदा कितने प्रकार की होती है समझ ले भाई। आपदाएं मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं, एक होती प्राकृतिक आपदा और एक होती है मानव निर्मित आपदा। प्राकृतिक आपदा की अगर बात करें तो प्राकृतिक आपदा कई प्रकार की होती है, जैसे कि भूकंप हो गया, प्राकृतिक आपदा है। भूकंप मतलब जब भूमि कांपने लगती, भूमि हिलने लगती, भूकंप तो आप लोग जानते होंगे। बाढ़ आ जाए, पानी बहुत ज़्यादा हो जाए, किसी इलाके में भर जाए, पूरा का पूरा इलाका डूब जाए, वो बाढ़ होता है। ज्वालामुखी, ज्वालामुखी फटती जिससे लावा निकलते हैं, मैग्मा निक-, मैग्मा आकर बाहर निकलता है, मैग्मा से जब हवाएं निकल जाती है तो वही चीज़ लावा बन जाती है, ठीक है। इस तरीके से मतलब बहुत दहकती हुई अग्नि। इसके अलावा भूस्खलन, भूस्खलन भी एक प्रकार से भूकंप टाइप, या कोई खिसक जाए, ये पूरा का पूरा पहाड़ जो है सरक जाए, पहाड़ गिर जाए, ठीक है, भूस्खलन वो होता है।
सूखा पड़ जाए मतलब ठीक है, पानी ही न बरसे, तूफान आए, सुनामी, हिमस्खलन, यानी हिम मतलब आप बड़े बड़े जो बर्फ़ के पहाड़ होते हैं कभी कभी वहाँ से जो आप बाहुबली मूवी देखे होंगे, बाहुबली फर्स्ट, उसमें आप देखते हैं बाहुबली मूवी में हिमस्खलन दिखाया गया है, जब बर्फ़ से वो एक प्रकार से वो दौड़ रहा होता है बाहुबली और उसकी जो हीरोइन होती है बाहुबली की, देवसेना नहीं वो तो सेकंड वाला है, पहला वाला बाहुबली आप देखें तो पहले वाले बाहुबली में उसमें एक को बनाता है, उसको एक लकड़ी का कोई होता है, उसी लकड़ी में बैठ जाते दोनों और उस भागते हैं फिर उसे बर्फ़ में, और पीछे देखते वो हिमस्खलन ही हो रहा होता है, बहुत तेज़ गति से पूरा बर्फ़ का ग्लेशियर जो होता है वो सरकने लगता है खूब तेज़ गति से, एकदम बवंडर सा आता है, हिमस्खलन वो होता है, ठीक है। तो ये सब प्राकृतिक आपदा हैं। दूसरी आपदा होती है मानव निर्मित आपदा। मानव निर्मित आपदा किसी भी प्रकार की घटनाएं हो सकती हैं इसमें, जैसे कि कहीं कहीं इमारत ढह जाए, मानव के द्वारा ये निर्मित होती है। आतंकवादी हमला, ये मानव निर्मित आपदा है। औद्योगिक खतरा कोई हो जाए, आग लग जाए, भगदड़ मच जाए, दंगा हो जाए, ये सब मानव निर्मित आपदाओं के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो मानव निर्मित और प्राकृतिक ये दो प्रकार की आपदाएं होती हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न है आपका सूखा आपदा, ठीक है, सूखा आपदा क्या है भाई, इसको बताने का प्रयास करेंगे। सूखा आपदा, सूखा आपदा की अगर बात की जाए तो बहुत भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उस दशा को सूखा कहा जाता है जब किसी क्षेत्र में होने वाली समान सामान्य वर्षा से वास्तविक वर्षा 75% से कम हो। विभाग द्वारा सूखे के दो वर्ग बताए गए हैं। प्रथम वर्ग में सामान्य सूखा होता है और द्वितीय वर्ग में प्रचंड सूखा होता है। जब किसी क्षेत्र में होने वाली सामान्य वर्षा से वास्तविक वर्षा जो होती है 20 से या 25 से 50% से कम हो जाए तो उसे सामान्य सूखा कहते हैं। जबकि 50% से अधिक अगर वर्षा का अभाव होने पर क्या होता है, वो प्रचंड सूखा कहा जाता है। दूसरी ओर सूखाग्रस्त क्षेत्र वर्षा जल की कमी के परिणाम स्वरूप निर्धारित किए जाते हैं। कुल मिलाकर के सूखा एक प्रकार से जब पानी नहीं बरसता है, बहुत कम पानी बरसता है, वही सूखा की स्थिति हो जाती है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, बाढ़ क्या होता है? बाढ़ सूखा एक दूसरे के विपरीत होते हैं। बाढ़ की अगर बात की जाए तो ऐसी प्राकृतिक आपदा है बाढ़ जो सामान्यतया अतिवृष्टि, अतिवृष्टि मतलब कि बहुत ज़्यादा पानी बरस जाए तो अतिवृष्टि के कारण से उत्पन्न होती है, ठीक है, और बाढ़ कहलाती है। वही अत्यधिक वर्षी वर्षिया मतलब वर्ष अधिक अत्यधिक वर्षा होने से क्या होता है, कभी कभी बांध और जो तटबंध होते हैं वो टूट जाते हैं, नदी के समान जल स्तर में वृद्धि हो जाती है और निकटवर्ती जो भूभाग होते हैं वो जलमग्न होते हो जाते हैं, जल भर जाता है उस एरिया में, वही एक प्रकार से बाढ़ की स्थिति होती है। तो बाढ़ भी एक प्रकार से क्या है, प्राकृतिक आपदा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, अगला प्रश्न जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चले, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार आपको देता रहूँगा, ठीक है। चले, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न ऐसे पूछेंगे कि मृदा प्रदूषण के कारण और परिणाम का वर्णन कीजिए। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, समझिए। मृदा प्रदूषण, मृदा माने होता है मिट्टी, प्रदूषण माने होता है उसकी क्वालिटी में गिरावट होना, ठीक है। मतलब मृदा की क्वालिटी में गिरावट होना ही मृदा प्रदूषण होता है। मिट्टी खनिज लवणों और अपघटित जैविक पदार्थों का समूह मात्र ना होकर के स्वयं में एक जटिल तंत्र होता है, जो लंबे समय में जलवायु, जीवों व अन्य भौतिक कारकों की अन्योन्य आश्रित क्रियाओं से उत्पन्न होता है। डोक्यासियो नाम के एक विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि मृदा मात्र शैलों, शैल माने होता है पत्थर, पर्यावरण और जीवों, मृदा मात्र शैलों, पर्यावरण, जीवों और समय की आपसी क्रियाओं से उत्पन्न होती है, ये इन्होंने कहा। मिट्टी में विभिन्न प्रकार के लवण होते हैं, यानी तमाम प्रकार के इसमें लवण पाए जाते हैं, तमाम प्रकार के खनिज तत्व मिट्टी में पाए जाते हैं, तमाम प्रकार के कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं, तमाम प्रकार की गैसें तमाम और जल वगैरह मिट्टी में एक निश्चित अनुपात में रहते हैं। अगर निश्चित अनुपात में होती है तब तो ठीक है, और निश्चित अनुपात से घटी घटा बढ़ी हो जाती है तो वही एक प्रकार से मृदा प्रदूषण की श्रेणी में आने लगता है। मिट्टी की उपयुक्त पदार्थों की मात्रा और अनुपात में विभिन्न कारणों के द्वारा उत्पन्न परिवर्तन जो होता है वही मृदा प्रदूषण, यानी कि जब भी मिट्टी की एक प्रकार से जो मिट्टी में लवण की मात्रा, खनिज तत्व, कार्बनिक पदार्थ, गैस, जल, इन सभी का एक निश्चित अनुपात है, अगर इसी अनुपात में घटोत्तरी बढ़ोतरी हो जाए तो वही स्थिति क्या होती है, मृदा प्रदूषण की स्थिति कहलाती है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। हमारे देश में मृदा प्रदूषण प्रमुखता धरती के कुप्रबंध का परिणाम है। क्योंकि धरती एक प्रकार से आ, हमारे देश में एक प्रकार से व्यवस्थित नहीं है, प्रबंधन सही तरीके से हम लोगों ने नहीं कर रखा है। इसी कुप्रबंध की वजह से हमारे देश की कुल धरती का लगभग तिरपन परसेंट तथा खेती की, मतलब तिरपन परसेंट पर खेती की जा रही है। कुल चौदह करोड़ हेक्टेयर भूमि के लगभग साठ परसेंट में भू संरक्षण की बहुत अधिक आवश्यकता है, जो हमारे पास नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से कुप्रबंधन ही है जिसकी वजह से ये एक प्रकार से हम लोग जान पा रहे हैं। जब भौतिक और मानवीय कारणों से मृदा की क्वालिटी यानी कि गुणवत्ता घटने लगती है तो उसे मृदा का ह्रास, मृदा के कटाव, अधिकांश उपयोग से पोषक तत्वों की कमी मिट्टी में, तापमान का घटना बढ़ना, जीवांश का असंतुलित अनुपात हो जाना, जीवांश मतलब जी तमाम प्रकार के जीव जंतु या छोटे छोटे जो वनस्पतियाँ होती हैं जो कि मिट्टी को प्रभावित करती हैं, उनके अनुपात में परिवर्तन होता है, प्रदूषकों के मिश्रण से उत्पन्न होता है। स्पष्ट है कि मृदा की गुणवत्ता के ह्रास के लिए मानवीय क्रियाकलाप अधिक जिम्मेदार हैं। मानवीय क्रियाकलाप के द्वारा ही मिट्टी की क्वालिटी में चेंजमेंट होता है, मिट्टी की क्वालिटी ख़त्म होती है, मिट्टी की उर्वरक क्षमता क्षीण होती है। यही क्रिया एक प्रकार से मृदा प्रदूषण की स्थिति कहलाती है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे।
जब मृदा में प्रदूषण, प्रदूषित जल मिल जाए या रसायन युक्त कीचड़ एक प्रकार से मिट्टी में मिल जाता है, कूड़ा, कीटनाशक दवा तमाम प्रकार की आजकल तो पड़ रही हैं, उर्वरक जब अधिक अत्यधिक मात्रा में आजकल तो डाई अमोनियम सल्फेट या यूरिया वगैरह खूब अधिक मात्रा में आप डाल देते हैं, इससे भी एक प्रकार से मिट्टी को नुकसान होता है। मिट्टी की जो एक प्रकार से वास्तविक चीज़ें होती हैं वो नष्ट हो जाती हैं। कीट वगैरह भी मिट्टी के उर्वर, उर्वरता के लिए जिम्मेदार माने जाते हैं और उनको आप नष्ट कर देते हैं, तो इस वजह से क्या होता है, मिट्टी की गुणवत्ता घट जाती है, ठीक है, मृदा की गुणवत्ता घट जाती है और इससे मृदा का प्रदूषण कहा जाता है। मृदा का प्रदूषण भी आधुनिकता की देन है। आजकल आधुनिक तमाम प्रकार की किस्में आ गई हैं और इस वजह से मिट्टी की एक प्रकार से जो उर्वरता है वो क्षीण होती जा रही है। ये ज़रूर एक प्रकार से आजकल हमको लग रहा है कि हम एक बीघे में पहले दो कुंटल बीघे गेहूँ निकालते थे, आज हम चार चार से पाँच कुंटल गेहूँ या तीन से चार कुंटल गेहूँ एक बीघे में निकाल पा रहे हैं। तो वो एक प्रकार से आधुनिकता का परिणाम ज़रूर है, लेकिन इसका दीर्घकालीन प्रक्रिया में बड़ा नुकसान है। ये क्षणिक आनंद तो ज़रूर है, यानी आज हमको मिल रहा है तो हम खुश हैं, लेकिन एक प्रकार से मिट्टी की उर्वरता इससे ख़त्म हो रही है, आने वाली पीढ़ी इसको भोगेगी, ठीक है। संक्षेप में मृदा प्रदूषण के निम्न कारण महत्वपूर्ण है। कौन कौन से कारण मृदा प्रदूषण के एक प्रकार से निम्नलिखित हैं? देखिए, मृदा प्रदूषण के कई कारण हैं। पहला, उर्वरकों का भारी प्रयोग होता है और औद्योगिक बहिर्स्राव जो होता है, एक प्रकार से जो उद्योगों का एक प्रकार से जो मलबा होता है वो भी एक प्रकार से नदियों में या एक प्रकार से ऐसे इलाकों में छोड़ दिया जाता है। इस वजह से मिट्टी की जो उर्वरक क्षमता है वो लगातार कमी मतलब हो रही है और ह्रास हो रहा है। इसके अलावा ठोस अपशिष्ट में वृद्धि, ठोस अपशिष्ट मतलब होता है जो कूड़ा करकट होता है, जैसे कि ठोस अपशिष्ट मतलब जैसे कि अभी जैसे मान लेते हैं ये बॉटल है, इस बोतल को एक प्रकार से हम फेंक देंगे, ये बोतल नष्ट तो नहीं होगा, ये बोतल एक प्रकार से पड़ा रहेगा, इससे भी मृदा को नुकसान होगा। ये एक प्रकार से मान लेते हैं कोई भी चीज़ जैसे किताब पुस्तक हो गई, इसके पन्ने वगैरह या प्लास्टिक तमाम प्रकार के, मोबाइल फ़ोन तमाम प्रकार के, तमाम प्रकार के प्रोडक्ट आजकल तमाम प्रकार के तत्व वगैरह बन चुके हैं। तमाम प्रकार के जो ठोस जो पदार्थ है, ठोस मलबा जो होता है, जो एक प्रकार से गलता वलता नहीं है, ठीक है। जैसे आप देखते हैं कागज़ वगैरह तो जला दोगे ख़त्म हो गया, राखी बन गई, मिट्टी बन गया। लेकिन इसे प्लास्टिक या पॉलीथीन या बॉटल प्लास्टिक वगैरह ये सब जो होता है, टेफलान वगैरह, इन सब ये सब क्या होते हैं, ये सब एक प्रकार से जो है ठोस अपशिष्ट में आते हैं। ये सब एक प्रकार से इनमें वृद्धि लगातार हो रही है और सुनियोजित निस्तारण का अभाव, यानी कि इसको अच्छे तरीके से जो ठोस अपशिष्ट हैं इनको एक प्रकार से अच्छे तरीके से ख़त्म नहीं किया जा रहा है। इस वजह से मिट्टी की जो एक प्रकार से उर्वरक क्षमता क्षीण हो रही, मृदा प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है। इससे मृदा प्रदूषण के अलावा वायु प्रदूषण में भी एक प्रकार से वायु प्रदूषण भी बढ़ रहा है। तीसरा कारण है ई वेस्ट, यानी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है। तमाम प्रकार के आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक ज़माना है, तमाम प्रकार के एक प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम आ चुके हैं, उनकी वजह से तमाम प्रकार की किरणें उत्पन्न होती हैं, जिसकी वजह से तमाम परिवर्तन तो होते ही हैं। इसके अलावा इसके अलावा मिट्टी में एक प्रकार से जो वो चीज़ें जाती हैं जब, तो उससे एक प्रकार से मिट्टी की जो गुणवत्ता होती है उसमें कमी आती है, ठीक है। वर्तमान समय में करोड़ों फर्स्ट जनरेशन मोबाइल फ़ोन जो है उसके निस्तारण की समस्या विश्व पर मंडरा रही है और इस तरीके से मृदा प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है। ठीक है, इसके दुष्परिणाम क्या है मृदा प्रदूषण के? मृदा प्रदूषण के दुष्परिणाम, मृदा प्रदूषण के निम्न दुष्परिणाम सामने आ रहे हैं। पहली बात तो ये कि मृदा अपरदन में वृद्धि हो रही है। अपरदन माने क्या होता है? मिट्टी कट करके बह रही है। मृदा अपरदन किन कारणों से होता है? या तो वायु बहुत तेज चले और मिट्टी को उड़ा लेकर के चली जाए, या दूसरी बात बहुत तेज पानी बरसे और मिट्टी का ऊपरी परत जो है उपजाऊ वाला वो कट करके बह जाए। दो कारणों से आई और रासायनिक पदार्थ तमाम प्रकार के हैं, भौतिक क्रियाएं हैं, उनकी वजह से मिट्टी कट करके बह जाती है, मिट्टी की उर्वरक क्षमता क्षीण हो जाती है। तो मिट्टी का कट करके बहना ही मृदा अपरदन कहलाता है। ठीक है, दूसरी बात मरुस्थलीकरण में वृद्धि हो रही है इसके परिणाम स्वरूप। मरुस्थलीकरण क्या? मिट्टी एक प्रकार से जो होती है उसकी उर्वरक क्षमता क्षीण होती है, मिट्टी की क्वालिटी में गिरावट होती है, इस वजह से मिट्टी एक प्रकार से मरुस्थल में बदल जाता है। मरु मतलब कि मरी हुई भूमि में बदल जाता है। मिट्टी की उर्वरक क्षमता क्षीण हो जाने से मिट्टी अनुपजाऊ हो जाती है और इस वजह से वो मरुस्थल में बदल जाता है। ठीक है, मरुस्थल वह इलाका होता है जहाँ पर कोई फसल वगैरह नहीं होती है। ठीक है, इसके अलावा उत्पादन में कमी आती है। किसके उत्पादन में भैया? जो एक प्रकार से फसल उत्पादन होती है उसमें कमी आ जाती है इसके एक प्रकार से होने से। तो इस तरीके से भैया एक मिट्टी की जो गुणवत्ता है उसमें कमी आने से मृदा प्रदूषण के ये दुष्परिणाम होते हैं जो बड़े खतरनाक हैं और इसके कई कारण के माध्यम से मृदा का प्रदूषण एक प्रकार से होता है। ठीक है, इसके अलावा अगर आप, अगर आपने संस्कृत साहित्य का model paper नहीं देखा है तो इसको भी देख लीजिएगा। संस्कृत आपका सब्जेक्ट है, हिंदी का भी model paper मैंने दे दिया है और भी सब्जेक्ट का model paper आपका पॉलिटिकल साइंस का दे दिया है, सोशियोलॉजी का दे दिया है, तो आपने नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ठीक है।